गाय भैंस लू गर्मी की चपेट में आ गई, अब क्या करें, संपूर्ण इलाज बताऊंगा। यदि आपकी जो गाय भैंस हैं वह लू या गर्मी की चपेट में आ गई, यानी लू की चपेट में आ चुके आपके पशु हैं, तो उस स्थिति में आपको क्या इलाज करना चाहिए, क्योंकि अब बहुत इस तरह के केस फील्ड में अब देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से पशुओं का क्या होता है कि टेम्परेचर भी बढ़ जाता है, साथ में पशु खाना पीना छोड़ देता है, मुंह से पानी आता रहता है। जब दिन में सूर्य प्रकाश की किरणें जितनी पूरे दिन रहती हैं तब तक पशु कुछ खाता पीता भी नहीं है। इस तरह की दिक्कतें पशु में देखने को मिल रही हैं, ज़्यादातर जो गाय भैंस है उनमें। तो इस तरह की दिक्कतों के समाधान के लिए क्या देना चाहिए, क्या करना चाहिए, पूरी डिटेल से बताऊंगा। वैसे भेड़ बकरी में भी यदि इस तरह की लू गर्मी की चपेट में आ गई है तो क्या करना चाहिए, इसके लिए अपना एक नया चैनल है Vijendra Goat Care, वहाँ पर आप भेड़ बकरियों की जितनी वीडियो है वहाँ पर आप जा करके देखें। उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसी तरह से यदि पशु में इस तरह की दिक्कत हो तो क्या करना चाहिए, चैनल पर नया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन। पता है कि आपको इस चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, यदि पशु में अब बहुत ही ज़्यादा गर्मी उड़ रही है, बाहर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से जो गाय भैंस हैं उनमें इस तरह की दिक्कत है, वह हीट स्ट्रोक में आ चुकी हैं, गर्मी लू की चपेट में आ चुकी हैं, लू लग चुकी है। लू की वजह से आपने देखा होगा कि पशु में सिम्टम्स लगभग लगभग पशुपालक को पता है, लेकिन शॉर्ट में बताता हूँ। मुँह से लार आ रही है, मुँह फाड़ करके सांस ले रहा है, ज़ोर ज़ोर से सांस ले रहा है, इस तरह की दिक्कतें हैं कि पशु खाना पीना बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, इस तरह की दिक्कतें हैं। साथ में दूध देने वाले पशु, उनमें दूध की मात्रा बहुत ज़्यादा डाउन हो चुकी है और पशुओं की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तो इस तरह की स्थिति से यदि आप अपने पशु को बचाना है तो सबसे पहले ये करना है कि जहाँ पर भी आप अपने पशु को रखते हैं वहाँ पर आप उन्हें ठंडी छाँव में रखें और जहाँ तक हो सकता है बाहर का एनवायरनमेंट है वो ठंडा रखें, या बाहर पेड़ पौधे या चारों ओर इस तरह की सुविधा आप अपने पशुओं के पास ज़रूर रखनी चाहिए, ताकि आप अपने पशु, जैसे मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है वो भी आप जाकर के देख सकते हैं, वो लगभग पशुपालक को पता है, लेकिन मैं ट्रीटमेंट बता रहा हूँ। जब भी यदि आपके पशु गर्मी लू की चपेट में आ जाता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई हो जाता है, तो उस स्थिति में आपको अपने वेटरनेरियन से वह ट्रीटमेंट करवाना है। देखो, वेटरनेरियन से ट्रीटमेंट करवाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो उस स्थिति में आपको वेटाल्जिन इंजेक्शन आता है, उस इंजेक्शन का उपयोग इस तरह की लू की चपेट में जब पशु आ जाता है तो एनाल्जिन इंजेक्शन उस पशु में ज़रूर लगाएं। ये जो लार्ज एनिमल्स हैं, बड़े पशु हैं जिनका बॉडी वेट 400 से 500 केजी है, तो वहाँ पर आप 25 से 30 एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस। यदि देखो बहुत ही ज़्यादा यदि दिक्कत हो जाती है पशु में तो उसमें आप फ्लूइड का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आपको ये इंट्रावेनस इंजेक्शन या इंट्रामस्कुलर किसी भी रूट से आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। यदि आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ इंजेक्शन होता है। तो ये इंजेक्शन भी आप अपने पशुओं में ज़रूर लगाना है। जिस तरह से एक एम एल पर 20 के जी बॉडी वेट के अनुसार आप इसका वजन के अनुसार ले सकते हैं। तो जिस प्रकार से 500 के जी का है तो 25 एम एल लगा दिया, 600 के जी का है तो 30 एम एल लगा दिया वेटाल्जिन इंजेक्शन।
ये इंजेक्शन आपको उपयोग करना है। साथ में आप उन पशुओं को सीपीएम इंजेक्शन आता है, जिस प्रकार से CPM injection, chlorpheniramine maleate injection, वह इंजेक्शन जिस तरह से एक एडिस्टिन है, ये इंजेक्शन उस पशु को 10 एमएल से लेकर के 15 M L only on intramuscular ये इंजेक्शन उस पशु को ज़रूर देना है। देखो, सबसे पहले मैं आपको इंजेक्शन बता रहा हूँ, उन इंजेक्शनों के साथ आपको सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आपको क्या पिलाना है, क्या देना है, वह भी आपको साथ में देना है, ताकि आप अपने पशु में रिजल्ट ले चुके हैं। क्योंकि जब भी यदि पशु हीट स्ट्रोक या में आ चुका है, लू की चपेट में आ चुका है, तो उस स्थिति में आप जब उसे इंजेक्टेबल या फ्लूइड दे करके उस पशु को कंट्रोल किया जाता है, तो इसमें आपको सीपीएम इंजेक्शन है, वह इंजेक्शन उस पशु को ज़रूर लगवाना है। इसके साथ साथ यदि आपका पशु जिस प्रकार से प्रेग्नेंट नहीं है तो उसमें आप ऑक्सी का भी उपयोग कर सकते हैं। टेम्परेचर यदि पशु का बढ़ा हुआ है, टेम्परेचर बढ़ा तो ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन जो एंटीबायोटिक आती है, इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का 20 एमएल से लेकर के 50 एमएल तक जिस तरह से दिक्कतें हैं, यदि आप फ्लूइड चढ़ा रहे हैं, दे रहे हैं, जिस प्रकार से एनएस का उपयोग करें, ज़्यादा दिक्कत है, नॉर्मल सेलाइन का यदि आप उपयोग कर रहे हैं, उस स्थिति में आप इसमें 50 एमएल आप उसके अंदर डाल सकते हैं और डायरेक्ट आईवी भी उस पशु को लगाई जा सकते हैं और उसके अनुसार और भी डोज बढ़ाई जा सकती है, लेकिन वह आपका वेटरनरी डिसाइड करता है कि इसकी डोज बढ़ानी है या घटानी है। पशुपालक आप इस चीज़ को ऐसा नहीं है कि ये जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन आपको घटाएं या बढ़ाएं या दे, इस बात का ध्यान में रखना है, ये आपका वेटरनरियन ही डिसाइड करता है। तो इस तरह के केस के अंदर इस एंटीबायोटिक ऑक्सी का बहुत अच्छा रिजल्ट है। जब पशु में टेम्परेचर जब हाई हो जाता है, दिक्कतें यदि प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं हो पा रहा है, तब उसमें नॉर्मल सेलाइन के साथ या अदर जो फ्लूइड है उसके साथ पशु को दी जाती है, ताकि बेटर रिजल्ट आपका पशु को देखने को मिले, वह भी आपका वेटरनरी देता है। इसके साथ साथ आपको एक फास्फोरस का इंजेक्शन साथ में पशु को जरूर लगाना है, जिस तरह से टोनोफोस इंजेक्शन है, जिस प्रकार से टोल्डिमफोस सोडियम है, टोनोफोस इंजेक्शन, ये इंजेक्शन 15 एमएल से लेकर 20-25 एमएल तक ये भी आपको फ्लूइड के अंदर डाल देना है यदि आप ड्रिप लगा रहे हैं, या वैसे आप इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस भी आप इस इंजेक्शन को दे सकते हैं। ये इंजेक्शन चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, सभी तरह के पशुओं के लिए आप ये फास्फोरस का इंजेक्शन इस तरह के केस के अंदर आपको ज़रूर देने चाहिए। तो ये जो मैंने आपको ये इंजेक्शन बताया है, ये ट्रीटमेंट आपका वेटरनरियन करता है इस तरह की स्थिति में। हालांकि अदर इंजेक्शन को घटा भी सकता है, बढ़ा भी सकता है, अदर इंजेक्शन इसके साथ ऐड भी कर सकता है, वह आपका वेटरनरियन उसका डायग्नोसिस करके ही पता लगाता है। लेकिन लू की चपेट में आपको ये ट्रीटमेंट तो आपको करना ही होता है या करवाना ही होता है। इसके साथ साथ आप अपने पशुओं को देखो, सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप अपने पशु को हीट स्ट्रेस को कम करने के लिए, स्ट्रोक को कम करने के लिए, फ्लूइड ब्लड में ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करने के लिए, लेकिन आप साथ में आप उसमें फ्लूइड भी दे, जिस प्रकार से कोई लिक्विड भी दे सकते हैं, जिस तरह से रेस्टोबल आती है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, आयुर्वेद का है, बहुत अच्छा रिजल्ट लेना है तो आपको रेस्टोबल का उपयोग करें। वह आप अपने पशुओं को 100 एम एल आप पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। ज़्यादा दिक्कत है तो 100 एम एल सुबह दें, 100 एम एल आप उसे शाम दें। लगातार पाँच दिन से लेकर के दस दिन आप उस पशु को पानी के साथ या किसी भी के साथ मिक्स करके आप अपने पशु को ये एनर्जी बूस्ट आता है रेस्टोबल, ये आप अपने पशु को जो हीट स्ट्रेस व हीट स्ट्रोक को कंट्रोल करने का काम करता है। साथ में आप अपने पशु को जो ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, कई इस तरह की एंटीबायोटिक अदर जो इंजेक्शन लगा रहे हैं, तो उनके साथ सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप अपने पशु में उनका उपयोग करते हैं तो सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है। तो वह भी आप अपने पशुओं को साथ में ज़रूर देना है। साथ साथ में आप अपने पशुओं को डाइट का ध्यान में रखना है जहाँ तक हो सकता है, और आप अपने पशुओं को दिन में दो से चार बार, पशुओं को दो की जगह आपको दिन में तीन से चार बार पशुओं को पानी पिलाना है। पानी के साथ और मैं बता रहा हूँ नमक ऐड करना है, आंवले का ऐड करना है, जो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। आंवले का चूर्ण है, थोड़ी मात्रा में आप पानी के साथ मिक्स करके पशुओं को दे दें, यदि जिससे क्या है कि पशु ज़्यादा पानी पिएगा, पशु का डाइजेशन भी सही रहेगा, पशु की इम्यूनिटी भी बढ़ेगी, पशुओं को जो इस तरह की जो गर्मी है इससे आप अपने पशु को बचाएंगे। साथ में जो दूध देने वाले पशु हैं उनमें आप दूध की मात्रा आप अपने पशु में बढ़ाएंगे। कहने का मतलब है कि इससे पशु में दूध की मात्रा भी बढ़ेगी बिना किसी साइड इफेक्ट के, और पशु अच्छा तंदुरुस्त भी रहेगा। जहाँ तक हो सकता है आप अपने पशु को जो मैंने बताई है डाइट बताई है, हरा चारा है, उसका भी आप अपने पशु में उपयोग करना है। और जो सावधानियां गर्मियों में आप अपने पशु को ध्यान में रखनी चाहिए वही बताएगी, जैसे सुबह सुबह के समय आप अपने पशु को नहलाएं ताकि पशु का टेम्परेचर कंट्रोल रहे। पशु का टेम्परेचर बढ़ चुका है तो उसके सिर के ऊपर या कुछ इस तरह की ठंडी जो पट्टियां हैं वह भी रखें पानी की, ताकि उसका टेम्परेचर कंट्रोल हो। तो इस तरह से आप अपने पशु को बचाव कर सकते हैं ये डॉक्टरी ट्रीटमेंट और घरेलू ट्रीटमेंट के साथ। और साथ में आप अपने पशु को जो मैंने कई इस तरह की घरेलू नुस्खे बताए वह भी आप अपने पशु में साथ में उपयोग कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने पशु को लू की चपेट में आ गया, गर्मी की चपेट में आ गया तो उसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है उनके साथ शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।